अस्सलामुअलैकुम, this is doctor Mohammad Shafay और आज जिस टॉपिक को हम डिस्कस करने वाले हैं वो है uterine cycle. इससे पहली वाली वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था कि भाई female reproductive साइकिल्स क्या होती हैं और female reproductive साइकिल्स के अंदर किस किस लेवल पे चेंज आ रहा होता है। हमने पढ़ा था कि भाई हाइपोथैलेमस के लेवल पे चेंज आ रहा होता है, उसके अलावा पिट्यूटरी के लेवल पे, फिर ओवरी के लेवल पे और यूट्रस के लेवल पे। तो जो हमने ओवरी वाला पार्ट है वो ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अगर वो वीडियो ना देखी हो तो उस वीडियो को जरूर देखना ताकि वो वाला पार्ट क्लियर हो जाए। ठीक है, तो आज हम बात करने वाले हैं किसकी? uterine cycle की। यानी कि वो तमाम मैंने आपको बताया था ना कि भाई जो साइकिल है वो एक ओवरी के अंदर भी चल रही है, जिसे आप ओवेरियन साइकिल का नाम दे रहे हो, जिसके अंदर क्या बन रहा है, फॉलिकल बन रहा है और उसी, उस फॉलिकल के अंदर oogenesis चल रही है। जबकि दूसरी तरफ जाहिर सी बात है अब यूट्रस को भी खुद को प्रिपेयर करना है फॉर द अपकमिंग pregnancy. ठीक है, वो यूट्रस तो हमेशा यही समझता है हर मंथ कि भाई अब प्रेगनेंसी होगी और मैं खुद को प्रिपेयर कर लेता हूं। तो अब बेसिकली यूट्रस खुद के अंदर चेंजेस लेकर आएगा। अगेन ये चेंजेस साइक्लिक हैं। ठीक है, साइक्लिक का मतलब है फॉर एग्जाम्पल ये शुरू हुए एंड फिर ये वापस आके उसी पॉइंट पे खत्म हो गए। सो, अब ये जो यूट्रस के अंदर चेंजेस आ रहे हैं ना, इन्हें आप uterine cycle का भी नाम दे देते हो, कुछ बुक्स के अंदर इसे menstrual cycle भी कहते हैं। सही है, चलो तो आपसे कह रहे थे uterine cycle influenced by the hormone that is oestrogen and progesterone. अब ये जो आपकी uterine cycle है ये बेसिकली दो हार्मोन्स रेगुलेट करते हैं, ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। सर ये ईस्ट्रोजन कहां से आता है, प्रोजेस्ट्रॉन कहां से आता है? ओवरी से आता है। सिंपल। अब जरा देखना है यहाँ पे, it involves a series of cyclic change in the endometrium of the uterus. मैंने आपको बताया था बेसिकली ओवरी, सॉरी जो यूट्रस है, यूट्रस की कौन सी लाइनिंग के अंदर चेंज आता है? जाहिर सी बात है यूट्रस की आपकी एंडोमेट्रियम के अंदर चेंज आता है। There will be no change in the myometrium and perimetrium as well. Simple. अब देखना बड़ी इंपॉर्टेंट बात, अब अगर मैं uterine cycle की बात करूं तो uterine cycle को आप ये कहते हो कि भाई ये uterine cycle तब शुरू हुई है जब पहला मेंस्ट्रुअल लॉस हुआ है। So it means the first phase is the shedding of the endometrium. क्या मतलब भाई menstrual cycle या uterine cycle का पहला स्टेप क्या होगा या पहला फेज क्या होगा? जब मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हो रही है। मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग कैसे होगी? जाहिर सी बात है there will be shedding of endometrium. अब आपको पता है भाई फॉर एग्जांपल ये यूट्रस है, इस यूट्रस ने खुद को प्रिपेयर किया फॉर द pregnancy, but वो प्रेगनेंसी नहीं हो पाई, तो अब क्या होगा? ये एंडोमेट्रियम शेड ऑफ हो जाएगी in the form of blood and that loss is known as menstrual loss. Simple.
अब आ जाओ आगे, सही है। सिर्फ इसके अंदर ब्लड नहीं होता, जाहिर सी बात है, और सारी चीजें भी होती हैं क्योंकि, अ, एंडोमेट्रियम शेड कर रही होती है basically. So there will be menstrual bleeding, सही है। तो first phase would be menstrual bleeding. अब सवाल ये होता है कि ये जो uterine cycle है, अच्छा इसको यहाँ पे समझना बहुत जरूरी है। सर ये uterine cycle कितनी डेज की होती है? तो भाई अगर मैं uterine cycle की बात करूँ ना, तो कहा यह जाता है कि it may vary from 21 day to 35 days, ठीक है। 21 से 35 दिनों के दरमियान की ये साइकिल है तो नॉर्मल है। अगर उससे कम हो गई अगेन पैथोलॉजी, उससे बढ़ गई अगेन पैथोलॉजी। तो ऑन एन एवरेज मैं कह देता हूं कि भाई जो menstrual cycle है उसका जो दौरानिया है वो 28 डेज है, उसका ड्यूरेशन कितना है 28 डेज। अब यहां पे जो कुछ भी डिस्कस किया जाएगा वो 28 डेज पे डिस्कस किया जाएगा, मतलब साइकिल को स्टैंडर्ड 28 डेज माने जाएंगे। लेकिन मैंने अगेन बताया कि ये फीमेल टू फीमेल वेरी कर सकता है और एक ही फीमेल के अंदर डिफरेंट टाइम में भी वेरी कर सकता है। हो सकता है कभी उसकी साइकिल 21 डेज की हो, कभी उसकी 35 डेज की हो जाए, इट ऑल डिपेंड्स, सही है। तो पहला फेज क्या है? पहला फेज जिसे आप कह रहे हो कि there will be shedding of the endometrium, कितने दिन तक चलेगी? It will, it will, uh, be from day 1 to day 5, simple. अब ये क्यों हो रही है इसको हम देखते हैं। चलो, जबकि दूसरी तरफ जो दूसरा फेज होगा हमारा, जो दूसरा फेज होगा उसके अंदर अब जाहिर सी बात है एंडोमेट्रियम शेड हो गई, अब खुद को अपकमिंग pregnancy के लिए प्रिपेयर करना है नहीं करना, तो अब यूट्रस फिर अपने जिम्मे ये बोझ उठाएगा कि भाई खुद को क्या कर लो, प्रिपेयर कर लो for the upcoming pregnancy. So there will be growth of the endometrium, सही है? उस फेज को आप कहते हो प्रोलिफरेटिव फेज। देन ग्रोथ हो गई, अब क्या हुआ, ओवरी से ओवम रिलीज हो गया, जिसे आपने क्या कहा, ओव्यूलेशन का। ग्राफियन फॉलिकल से ओवम रिलीज हो गया, जिसे आपने ओव्यूलेशन कहा। अब ये ओवम, अब ये ओव्यूलेशन जो बेसिकली कहां से हुई है, ओवरी से हुई है, ये डे 14 पे होती है। अच्छा, अभी मैं इसको आगे डिस्कस करूंगा, टेंशन नहीं लेना। उसके बाद भाई day 1 to 5 menstrual bleeding, day 6 to day 13 there will be proliferative phase. Endometrium खुद को क्या कर रही है, प्रिपेयर कर रही है for the upcoming pregnancy. Proliferative का मतलब होता है प्रिपेयर करना, ग्रो करना। Then there will be, then there will be the next phase and that is there will be the thickening of the endometrium. अब ये थिकनिंग ऑफ द एंडोमेट्रियम कैसे हो रही है? Because of increase progesterone. अब ये प्रोजेस्ट्रॉन कैसे बढ़ा, ये सब हम देखेंगे, इसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब सवाल ये होता है कि अगर तो pregnancy हो गई देन ये एंडोमेट्रियम शेड नहीं करेगी, और अगर नहीं हुई, अगर नहीं हुई तो जाहिर सी बात है हार्मोन्स में डिस्टर्बेंस होगी and there will be the breakdown of the endometrium during the menstruation. अब मेरी बात जरा गौर से देखना, ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है।
देखो ये जो female reproductive cycle है ये आपस में इंटरकनेक्टेड है। इंटरकनेक्टेड होने का क्या मतलब है? इंटरकनेक्टेड होने का मतलब ये है कि ओवेरियन साइकिल और uterine cycle को एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करना। फॉर एग्जांपल अगर वहां पे फॉलिकल ग्रो कर रहा है, ओवरी के अंदर फॉलिकल ग्रो कर रहा है और यूट्रस खुद को प्रिपेयर नहीं करेगा प्रेगनेंसी के लिए, तो भले से ओव्यूलेशन हो जाए, भले से fertilization हो जाए, लेकिन बेबी इंप्लांट नहीं हो पाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अब देखना जरा गौर से, यहां पे वो फेजेस डिस्कस किए जा रहे हैं, वो चेंजेस डिस्कस किए जा रहे हैं जो ओवरी के अंदर आएंगे, और यहां पे वो फेजेस डिस्कस किए जा रहे हैं जो कहां आएंगे, जो बेसिकली यूट्रस के अंदर आएंगे। तो there will be there will be ovarian cycle and uterine cycle, जिसे आप menstrual cycle कह रहे हो। अब आपको पता है कि सबसे पहले हमारे पास ये था फॉलिकल, इस फॉलिकल के बाद पास आता है एफएसएच, और इस फॉलिकल को इस फॉलिकल को ग्रो करवाना शुरू करता है। तो ये ओवरी के अंदर चलेगा। अब जाहिर सी बात है जब फॉलिकल ग्रो कर रहा होगा तो फॉलिकल कब, नया फॉलिकल कब ग्रो करेगा? भाई फॉर एग्जांपल एक मंथ गुजरा है और अब साइकिल कंप्लीट हुई है, अब नया फॉलिकल तभी ग्रो करेगा ना जब पुराना वाला खत्म हो जाएगा, मतलब पुराना वाला सारा प्रोसीजर खत्म हो जाएगा तभी तो ग्रो करेगा। तो उस वक्त यूट्रस क्या कर रहा होगा, उसने जो पहले खुद को प्रिपेयर किया था प्रेगनेंसी के लिए, अब वहां पे वो मेंस्ट्रुएशन कर रहा होगा, यानी कि एंडोमेट्रियम शेड हो रही होगी। सो ओवेरियन साइकिल के अंदर पहला फेज क्या होगा, फॉलिक्यूलर फेज, जो डे वन टू डे थर्टीन चलेगा। जबकि उसी वक्त यूट्रस के अंदर क्या चल रही होगी, मेंस्ट्रुएशन चल रही होगी। अब क्या होता है भाई, थर्टींथ डे तक ये फॉलिकल ग्रो करता रहा, करता रहा, करता रहा, कन्वर्ट हो गया ग्राफियन फॉलिकल के अंदर। अब जब ये ग्राफियन फॉलिकल के अंदर कन्वर्ट हो गया तो एट डे फोर्टीन्थ, एट डे फोर्टीन्थ ये ओव्यूलेट कर जाएगा, ये ग्राफियन फॉलिकल टूट के इससे ओवम बाहर आ जाएगा। जबकि उस वक्त बेसिकली खुद को एंडोमेट्रियम प्रिपेयर कर रही होगी फॉर द pregnancy, proliferation चल रही होगी कि भाई एंडोमेट्रियम जो शेड हुई थी ना उसको दोबारा बनाया जाए, तो ये डे सिक्स टू डे थर्टीन चल रही होगी। और डे फोर्टीन पे क्या होगा, fertilization होगी। अब क्या होगा, याद होगा आपको मैंने बताया था कि जब ओव्यूलेशन हो जाती है तो ओव्यूलेशन होने के बाद जो ग्राफियन फॉलिकल था वो कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, वो कन्वर्ट हो जाता है एक येलो मास के अंदर जिसे आप कहते हो कॉर्पस ल्यूटियम। तो अब क्योंकि ओवरी के अंदर कॉर्पस ल्यूटियम बन गया है तो इस फेज को आपने क्या कहा, लूटियल फेज का नाम दिया। ये कब तक चलता है, फिफ्टीन टू एंड डे। आमतौर पे ये जो दोनों फेजेस है ना, फॉलिक्यूलर फेज और ओव्यूलेशन फेज, ये दोनों डिफर कर सकते हैं, लेकिन लूटियल फेज हमेशा हमेशा फोर्टीन डेज का ही मिलेगा आपको। सो, ये स्टैंडर्ड।
अच्छा, उस वक्त क्या हो रहा है, कॉर्पस लूटियम बन गया और कॉर्पस लूटियम प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीट कर रहा है। अब जब वहां पे कॉर्पस लूटियम बन गया, कॉर्पस लूटियम सिक्रीट कर रहा है प्रोजेस्ट्रॉन, इस वक्त यूट्रस ये गुमान कर रहा होगा कि fertilization हो गई है, अब बस जाइगोट आने वाला है। तो वो क्या कर रहा होगा, एंडोमेट्रियम को और ठीक कर रहा होगा, वहां पे ब्लड वेसल्स बना रहा होगा, और ये 15 टू 28 डे चलता है। अब यहां पे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, फॉर एग्जाम्पल अगर किसी की साइकिल 31 डेज की है तो मुझे कैसे पता लगेगा ओव्यूलेशन किस डे हुई है? भाई सिंपल, मैंने आपको बताया ये जो लूटियल फेज है ना ये कांस्टेंट है, इसका मतलब ये हमेशा इसमें 14 डेज लगेंगे और उससे पहले ओव्यूलेशन, ओव्यूलेटरी फेज है। तो अगर किसी की साइकिल 31 डेज की है तो उसमें से मैं 14 माइनस कर लूंगा तो मुझे पता लग जाएगा किस डे पे ओव्यूलेशन होगी। सिंपल। ये तो मैंने थोड़ा सा ओवरव्यू दे दिया। अब आ जाओ यहां पे, यहां पे आपसे क्या कह रहा है, the menstrual cycle is a complex physiological process. अब जाहिर सी बात है it's a normal physiological process जो हर फीमेल के अंदर रिप्रोडक्टिव एज में चल रहा है। जब पहली menstrual cycle मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हुई थी उसे आपने क्या कहा था, मेनार्की कहा था। और एक वक्त आया था ये मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग रुक गई थी at an age of about 45 to 50, उसे आपने कहा था मीनोपॉज। मीनोपॉज। अब ये जो, ये जो साइकिल है ना, बेसिकली ये चेंजेस हैं किसके अंदर, यूट्रस के अंदर, and uterus is now preparing for the upcoming possible pregnancy. हर महीने यूट्रस ये गुमान करता है कि अब प्रेगनेंसी हो जाएगी। सो बेसिकली यूट्रस के अंदर चेंजेस आ रहे हैं due to hormone, due to different events, and ultimately ये साइकिल कहा यह जाता है कि ऑन एन एवरेज 28 डेज की होती है। लेकिन मैंने आपको बताया कि ये वेरी कर सकती है 21 टू 35 डेज डिफरेंट फीमेल्स के अंदर और एक ही फीमेल के अंदर डिफरेंट मंथ्स में। सही है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताई हुई है। अब आमतौर पे इस menstrual cycle के, इस menstrual cycle के चार हार्मोन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको, मैंने आपको फेजेस बताए, मेंस्ट्रुएशन फेज, प्रोलिफरेटिव फेज और फिर हमारा जो सिक्रेटरी फेज था। लेकिन इस, इस पूरी साइकिल को रेगुलेट करने के लिए चार हार्मोन बहुत इंपॉर्टेंट है। दो आते मेरे पास एंटीरियर पिट्यूटरी से और दो आते मेरे पास ओवरी से। ईस्ट्रोजन कहां से आते हैं? ओवरी के कहां से? ग्रेनुलोसा सेल्स। जबकि प्रोजेस्ट्रॉन कहां से आता है? कॉर्पस लूटियम से। अब जरा मेरी बात गौर से देखना है यहाँ पे। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पे बताने वाला हूं। देखो, सबसे पहला फेज जो मुझे देखने को मिलेगा वो होगा कौन सा फेज? वो होगा मेंस्ट्रुएशन फेज। मेंस्ट्रुएशन फेज का मतलब ये है कि इस वक्त मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग चल रही है, और याद करो इस वक्त ओवरी के अंदर क्या चेंज चल रहा होगा? फॉलिकल ग्रो कर रहा होगा, नया follicle. So basically menstruation start with the bleeding, that is the discharge of blood and debris of discarded tissue. अब जाहिर सी बात है यूट्रस ने खुद को प्रिपेयर किया था प्रेगनेंसी के लिए, उसके अंदर ग्लैंड्स बनाए थे, उसके अंदर डिफरेंट, uh, ब्लड वेसल्स बनाई थी, लेकिन प्रेगनेंसी नहीं हो पाई। तो अब क्या कर रहा है? अब यूट्रस बेसिकली अपनी उस एंडोमेट्रियल लाइनिंग को शेड ऑफ कर रहा है। समझो, uh, एंडोमेट्रियम दुख का इजहार कर रहा है for the, for the pregnancy की नहीं हुई। चलो अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट बात होती है वो ये होती है कि भाई हमारे पास ये जो मेंस्ट्रुएशन है, ये मेंस्ट्रुएशन तब होगी, बॉडी को तब पता लग जाएगा कि भाई fertilization नहीं हुई, क्योंकि अगर fertilization हो जाती या प्रेगनेंसी हो जाती तो यूट्रस क्यों उस लाइनिंग को शेड ऑफ करता? It means कि लास्ट एक मंथ के अंदर कोई fertilization नहीं हुई है। सो इट्स अ साइन कि there is no fertilization and there is no pregnancy. ठीक है, अब होता क्या है, देखो बेसिकली ये मेंस्ट्रुएशन होती कब है, इसको समझने के लिए याद करो ओवरी के अंदर एक होता था कॉर्पस लूटियम। ये कॉर्पस लूटियम एक हार्मोन सिक्रीट करता था जिसका नाम था प्रोजेस्ट्रॉन। ये प्रोजेस्ट्रॉन रिस्पॉन्सिबल था for the maintenance of pregnancy. अगर ये प्रोजेस्ट्रॉन ना हो ना तो प्रेगनेंसी मेंटेन ही ना हो पाए और मिसकैरेज हो जाएगा। सो, अब मेंस्ट्रुएशन क्यों हो रही है? क्योंकि ये प्रोजेस्ट्रॉन नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? कॉर्पस लूटियम खत्म हो चुका है। सो, अब क्या होगा? There will be the, uh, shedding of the soft spongy vascular lining of the uterus of the, uh, called endometrium. वही एंडोमेट्रियम की लाइनिंग शेड ऑफ होगी और जाहिर सी बात है उसके अंदर ब्लड वेसल्स थी तो आपको ब्लड देखने को मिलेगा and it comes out of the vagina which is the which is the main, uh, external which is the main, uh, main part जो बेसिकली आपके सेक्सुअल इंटरकोर्स के अंदर सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इस तरह मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है और बर्थ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सो, वहां से क्या होगा? मेंस्ट्रुअल लॉस होगा, मेंस्ट्रुअल फ्लो होगा। अब menstrual cycle का पहला डे वो डे होता है जिस दिन मेंस्ट्रुअल फ्लो स्टार्ट होता है, सिंपल। अब सवाल ये होता है कि सर मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग कितनी होती है? कहा यह जाता है कि आमतौर पे मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग 20 टू 80 एम एल होती है।
अगर 80 से बढ़ जाए देयर विल बी प्रॉब्लम, और अगर 20 से कम हो जाए अगेन प्रॉब्लमैटिक सिचुएशन है। अच्छा भाई, अब ये कितने दिन चलेगी साइकिल? मतलब मैंने कहा 28 डेज की मेरी साइकिल है, तो कितने दिन मेंस्ट्रुएशन चलेगी? तो कहा यह जाता है कि ये शुरू के 5 दिन चलेगी। अब हो सकता है कि 5 दिन ना चले, 3 दिन चले, हो सकता है ये 8 दिन चले, ठीक है। तो बेसिकली इट ऑल डिपेंड्स, मैंने आपको बताया ना, ये डिपेंड कर सकता है, लेकिन मैक्सिमम 8 होगा। 8 दिन से ज्यादा ये मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग नहीं हो सकती, अगर होगी तो पैथोलॉजी होगी, नॉर्मली नहीं होगी। चलो अब जो दूसरा फेज आपको देखने को मिलेगा यूट्रस के अंदर वो है प्रोलिफरेटिव फेज। याद करो इस वक्त क्या चल रहा था, इस वक्त अगेन वो फॉलिकल ग्रो ही हो रहा था। So there will be the, there will be the initial phase, this is the basically initial day of the menstrual cycle. जाहिर सी बात है शुरू के 5 दिन तो वो चली थी मेंस्ट्रुएशन। अब याद करो जब फॉलिकल ग्रो करेगा, ये फॉलिकल है, इसके अराउंड बनेंगे कौन से सेल्स? इसके अराउंड बनेंगे ग्रेन्युलोसा सेल्स, और ऊपर से मुसलसल एफएसएच आके इसको ग्रो करवा रहा होगा। इट मींस इस वक्त प्रोलिफरेटिव फेज में जब अभी ओव्यूलेशन नहीं हुए, जिसे आप प्री ओव्यूलेटरी फेज भी कह रहे हो, इस वक्त एफएसएच मुसलसल, जाहिर सी बात है ग्रो करवाना ना इस फॉलिकल को, मुसलसल ऊपर से आएगा और इस फॉलिकल को ग्रो करवाएगा। इट मींस इस फेज के अंदर आपको एफएसएच का अमाउंट ज्यादा मिलेगा, और ये एफएसएच का amount, these follicles engage in a competitive process to establish dominance. अब मेरी बात जरा गौर से सुनना, यहाँ पे बहुत जरूरी बात है। देखो ये है ओवरी। सवाल ये होता है कि ये जो एफएसएच है ये आके सिर्फ एक फॉलिकल को ग्रो करवाएगा? नहीं, ये तकरीबन 6 से 7 या 5 से 6 फॉलिकल को ग्रो करवाता है, 5 से 6 फॉलिकल को स्टिमुलेट करता है। लेकिन ये 5 से 6 फॉलिकल ही मैच्योर ग्राफिकन, ग्राफियन फॉलिकल के अंदर कन्वर्ट नहीं होते, बल्कि इन 6 या 7 में से कोई एक ऐसा होता है जो फिट होता है और वो खुद को कन्वर्ट कर पाता है ग्राफियन फॉलिकल के अंदर, बाकी नहीं कर पाते, तो बाकियों को डाई करवा दिया जाता है एक नॉर्मल प्रोसेस से, जिसको आप कहते हो फॉलिक्यूलर एट्रेसिया। सिंपल। इसका मतलब है सिर्फ एक फॉलिकल ग्रो करेगा और बाकी सब डाई कर जाएंगे एक प्रोसेस से, जिसको आप कह रहे हो फॉलिक्यूलर एट्रेसिया।
So there will be single dominant follicle in the ovary continue to mature and develop into mature follicle. वही बात जो मैंने आपको बताई कि एक ही फॉलिकल खुद को इस काबिल बना पाएगा कि वो कन्वर्ट हो जाए ग्राफियन फॉलिकल के अंदर। अब जाहिर सी बात है जैसे जैसे ग्राफियन फॉलिकल बन जाएगा तो ग्राफियन फॉलिकल में ग्रेन्युलोसा सेल की लेयर बनेगी। जब ग्रेन्युलोसा सेल की लेयर बनेगी तो ईस्ट्रोजन का अमाउंट भी बढ़ेगा। अब सोचो फॉलिकल ग्रो कर रहा है, मुसलसल ऊपर से एफएसएच आ रहा है, एफएसएच का अमाउंट बढ़ रहा है और इधर से ईस्ट्रोजन का अमाउंट बढ़ रहा है। अब क्या होगा? अब होगा ये कि because oestrogen का अमाउंट बढ़ रहा है, ये ईस्ट्रोजन आएगा आपके यूट्रस के पास। सो अब ये क्या करेगा, it actually regulate the blood supply to the inner lining of the uterus. ये उस यूट्रस की ब्लड सप्लाई को बढ़ाएगा। ईस्ट्रोजन आ क्यों रहा है कि भाई खुद को प्रिपेयर कर लो for the pregnancy. So as a result the endometrium become lush, thick and well supplied with the blood vessel. जाहिर सी बात है ये ईस्ट्रोजन आके कहेगा भाई खुद को प्रिपेयर करो फॉर द pregnancy, तो ये क्या करेगा, जाहिर सी बात है खुद के अंदर बहुत सारी ब्लड वेसल डेवलप करना शुरू कर देगा ताकि ज्यादा से ज्यादा जो है वो तैयारियां की जा सके, जिसे आप कह सकते हो कि जाइगोट का रेड कारपेट इस्तकबाल करेगा, रेड कारपेट वेलकम। ठीक है, चलो। Ordinarily cervical mucus is dense and adhesive. मैंने आपको बताया था सर्विक्स पे आपको म्यूकस की लाइनिंग मिलती थी। ठीक है, फॉर एग्जांपल ये आपका सर्विक्स है, ये सर्विक्स ब्लॉक होता था म्यूकस की लाइनिंग से, लेकिन ये ईस्ट्रोजन आके ना इस म्यूकस की लाइनिंग को भी फ्लूइड बना देता है। क्यों? क्योंकि अगर स्पर्म को ऊपर आना है तो अगर तो सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा तो जाहिर सी बात है स्पर्म को ऊपर ट्रेवल करते हुए आना, अगर यहाँ पे प्लग होगा फंस जाएंगे वो। So it assess the movement of the sperm, वही बात जो मैंने आपको बताई। अब क्या होगा, देखो फॉलिकल पे एफएसएच आ रहा था और मुसलसल एफएसएच बढ़ के फॉलिकल को ग्रो करवाया था, लेकिन ऑन द सेम साइड जैसे जैसे फॉलिकल बढ़ रहा था फॉलिकल से रिलीज हो रही थी ईस्ट्रोजन, और ये ईस्ट्रोजन जाके दो काम करवा रही थी। लेकिन जैसे जैसे फॉलिकल ग्रो कर रहा है, एफएसएच का अमाउंट बढ़ रहा है, इधर से ईस्ट्रोजन का अमाउंट बढ़ रहा है, ये बढ़ता हुआ ईस्ट्रोजन का अमाउंट जाएगा हाइपोथैलेमस के पास और हाइपोथैलेमस से इस एफएसएच की सिक्रीशन को इनहिबिट करना शुरू कर देगा, कम करना शुरू कर देगा। सो ईस्ट्रोजन के बढ़ने की वजह से एफएसएच का अमाउंट कम होने लगेगा। अब क्या होगा, ये जो एफएसएच का अमाउंट कम हुआ है ना, आमतौर पे यही होता है कि भाई ईस्ट्रोजन, अब इधर देखने जरा, ये देखो अभी क्या हुई है, अभी हमारे पास इस चार्ट को देखना जरा, अभी हमारे पास मेंस्ट्रुएशन हो रही है, ठीक है। मेंस्ट्रुएशन के वक्त जाहिर सी बात है एफएसएच है और थोड़े अमाउंट के अंदर है, खुद को मुसलसल जो है वो बढ़ा रहा है, सही है, खुद को क्या कर रहा है, मुसलसल बढ़ा रहा है, और बढ़ाते बढ़ाते ये मुसलसल जो है वो खुद को बढ़ा रहा है। देखो, क्योंकि क्या करवाना है, फॉलिकल को ग्रो करवाना है। ऑन द सेम साइड जैसे जैसे फॉलिकल बढ़ रहा है, फॉलिकल ग्रो कर रहा है, ईस्ट्रोजन का अमाउंट भी बढ़ रहा है, ईस्ट्रोजन का अमाउंट भी बढ़ रहा है। इस वक्त कोई कॉर्पस लूटियम नहीं है तो देखो प्रोजेस्टेरोन का, प्रोजेस्टेरोन का अमाउंट कम है। इस वक्त आपको फॉलिकल को इनहिबिट नहीं करना है तो इनहिबिन का अमाउंट भी कम है। और ये देखो फॉलिकल ग्रो कर रहा है, फॉलिकल के अंदर एंट्रम बना, ओव्यूलेशन। अब जरा इधर देखना, मैंने क्या कहा, जैसे जैसे फॉलिकल ग्रो करेगा, फॉलिकल के ग्रो करने की वजह से एफएसएच का अमाउंट भी बढ़ेगा और ईस्ट्रोजन का अमाउंट भी बढ़ेगा, लेकिन ये ईस्ट्रोजन जाके एफएसएच को इनहिबिट करवाना शुरू करेगा। अब यहां पे बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी होगी। अब अचानक कुछ ऐसा होगा कि ये ईस्ट्रोजन जाके जो एफएसएच को इनहिबिट करवा रहा था ना, इस ईस्ट्रोजन के इनहिबिट करने की वजह से अचानक 28 डेज की साइकिल में फोर्टीन्थ डे पर कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से एकदम एलएच का अमाउंट बढ़ जाएगा। ठीक है, एकदम एलएच, सॉरी ये एलएच का चार्ट है, ये आपको एफएसएच, एफएसएच का नजर आ रहा है। ठीक है, देखो एफएसएच बढ़ा हुआ है, एकदम एलएच बढ़ जाएगा और एलएच एफएसएच के अमाउंट से बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। इसे आप कहते हो एलएच सर्ज, एलएच सर्ज का नाम देते हो। जैसे ही एलएच का अमाउंट बहुत ज्यादा बढ़ेगा, इस ग्राफियन फॉलिकल से ये ओवम निकल के बाहर आ जाएगा, ओव्यूलेशन हो जाएगी। ये देखो, और ईस्ट्रोजन बढ़ा हुआ है मुसलसल, क्यों? क्योंकि ग्राफियन फॉलिकल सिक्रीट कर रहा है ईस्ट्रोजन। और ये रहा आपका प्रोजेस्ट्रॉन। ठीक है, अब ये देखो प्रोलिफरेशन चल रही है, प्रोलिफरेशन चल रही है। इस पॉइंट पे एवोल्यूशन, सॉरी ओव्यूलेशन हो गई, एवोल्यूशन बोल रहा हूँ। यहाँ पे यूट्रस के अंदर चेंजेस दिखा रहे हैं, यहाँ पे हार्मोन, ओवरी के हार्मोन के अंदर, ओवरी के साइकिल के अंदर, और ऊपर वो दिखा रहे हैं। अब देखो, अब आपसे क्या कह रहा है, अब आपसे कह रहा है towards the end of the proliferative phase, proliferative phase के एंड पर अचानक से एलएच बहुत बढ़ जाएगा, जिसे आप एलएच सर्ज का नाम दे रहे हो। इसकी वजह से क्या होगा, there will be the release of egg from the mature follicle into the oviduct, and this event is known as ovulation.
आमतौर पे इस ओव्यूलेशन को होने के लिए पांच मिनट से भी कम का वक्फा लगता है, सिंपल। और ये एलएच इतना ज्यादा ताकतवर होता है कि उस ओवम को ग्राफियन फॉलिकल से निकाल देता है। और जब ये ग्राफियन फॉलिकल से निकालता है तो आपको पता है ये पीछे ग्राफियन फॉलिकल कन्वर्ट हो जाता है एक येलो कलर के अंदर, येलो कलर के मास के अंदर, जिसे आप कहते हो कॉर्पस लूटियम। तो ये कन्वर्ट हो गया किसके अंदर? कॉर्पस लूटियम के अंदर। ओव्यूलेशन हो चुकी है। अब क्या होगा? अब जो फेस होगा उसे आप कहोगे सिक्रेटरी फेस, क्योंकि अब प्रिपरेशन हो चुकी है। अब बेसिकली ये इंतजार किया जा रहा है कि जाइगोट आए और उसको सिक्रीशन दी जाए। So this is post ovulatory phase, और जाहिर सी बात है 15 से ऑनवर्ड डेज तक चलेगा। इसके डेज फिक्स है, यानी कि 14 डे ही चलता है टोटल। अब यहाँ पे क्या कह रहा है? अब यहाँ पे कह रहा है this is the post ovulatory phase which is the third phase. It follow the proliferative phase occur after ovulation has uh, take place. ठीक है, the secretory phase is primarily regulated by hormone progesterone. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखो एलएच का एकदम से सर्ज हुआ था, लेकिन जाहिर सी बात है ये एलएच अपने आप को इतना ज्यादा बढ़ा के रख नहीं पाएगा और ये ईस्ट्रोजन इसके लेवल को भी डाउन कर देगा। इसने प्रोजे एफएसएच के लेवल को भी डाउन कर दिया और एलएच के लेवल को भी डाउन कर दिया, इन दोनों लेवल्स को डाउन हो गए। And at the same time oestrogen का अमाउंट भी कम होने लगेगा। क्यों? क्योंकि अब तो ग्रेनुलोसा सेल नहीं रहे, अब तो वो कन्वर्ट हो गया कॉर्पस लूटियम के अंदर, जबकि प्रोजेस्ट्रॉन का अमाउंट बढ़ने लगेगा। क्यों? क्योंकि कॉर्पस लूटियम बन गया है और ये कॉर्पस लूटियम क्या सिक्रीट कर रहा है? प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रीट कर रहा है। सो बेसिकली इस सिक्रीटरी फेज को कौन रेगुलेट करने वाला है? प्रोजेस्ट्रॉन। और ये प्रोजेस्ट्रॉन कहां से आया? कॉर्पस लूटियम से, which is a temporary structure. Temporary structure है। अब इस फेज के अंदर क्या होगा? इस फेज के अंदर बेसिकली आप यूट्रस की लाइनिंग को थिक करोगे, जिसे मैं कह रहा हूं रेड कारपेट वेलकम। बहुत ज्यादा ब्लड वेसल को बनाया जाएगा, उन ब्लड वेसल को टॉर्सेस किया जाएगा, ठीक है, उनको स्पाइरल किया जाएगा, जिन्हें आप स्पाइरल ब्लड वेसल्स भी कहते हो। और ये प्रोजेस्ट्रॉन ब्लड वेसल्स की ग्रोथ करवाएगा, डेवलपमेंट करवाएगा, ग्लैंड को बनाएगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा बेबी को जो है वो न्यूट्रिशन मिल सके। और एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा जिसमें वो एग, ये तो गुमान ये कर रहे हैं ना कि भाई fertilization हो जाएगी, वो एग आके इम्प्लांट होगा एंडोमेट्रियम के अंदर। सो बेसिकली इन ग्लैंड्स का काम क्या होगा? एंड uh, इस बेबी को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना। अगर fertilization ना हो तो क्या होगा? ये कॉर्पस लूटियम एक मखसूस टाइम तक रहेगा और उसके बाद ये कन्वर्ट हो जाएगा एक व्हाइट कलर के मास के अंदर, जिसे आप कहोगे कॉर्पस एल्बिकेंस। अब जाहिर सी बात है जब कॉर्पस लूटियम खत्म हो गया तो प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज होना बंद हो जाएगा। जब प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज होना बंद हो जाएगा तब क्या होगा? तब होगा ये कि प्रोजेस्ट्रॉन एंडोमेट्रियल लाइनिंग को मेंटेन नहीं कर पाएगा और ये एंडोमेट्रियल लाइनिंग शेड ऑफ होना शुरू हो जाएगी, जिसे आप क्या कहोगे, एक नई menstrual cycle स्टार्ट हो गई। सर सवाल ये होता है कि अगर fertilization हो गई फिर क्या होगा? इसको समझने के लिए हमें पहले fertilization देखनी पड़ेगी। अब जरा इधर देखना, पहले हम इस चार्ट को कंप्लीट करते हैं। देखो एलएच का अमाउंट कम हो गया, ईस्ट्रोजन का, एफएसएच का अमाउंट कम हो गया, और ये देखो मैच्योर कॉर्पस लूटियम बना। कॉर्पस लूटियम के बनने की वजह से बहुत ज्यादा प्रोजेस्ट्रॉन का अमाउंट बढ़ गया, जबकि ईस्ट्रोजन का थोड़ा कम हो गया। अब अगली बात सुनना, अब ये जो कॉर्पस लूटियम ये कन्वर्ट हो गया एक व्हाइट कलर के मास के अंदर, जिसे आपने कॉर्पस एल्बिकेन कहा, और ये कॉर्पस एल्बिकेन प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज नहीं कर सकता, तो देखो प्रोजेस्ट्रॉन का अमाउंट भी कम हो गया। और इस वक्त जाहिर सी बात है जब प्रोजेस्ट्रॉन का अमाउंट कम हो गया, मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, तो अब दोबारा से आपका एफएसएच का लेवल बढ़ना शुरू हो गया। सिंपल। अब आ जाओ fertilization पे। अगर fertilization हो गई तो कॉर्पस लूटियम को क्या होगा? अब इधर देखना जरा, fertilization क्या होती है भाई? अगर तो फीमेल सेक्सुअली एक्टिव है उस मंथ में और कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ है तो अल्टीमेटली स्पर्म आया होगा, स्पर्म फ्यूज करेगा ओवम के साथ, और ये ओवम और ये ओवम टहलता टहलता with the help of cilia fallopian tube से कहाँ आने लगेगा, जो जाइगोट है अब बेसिकली ये आने लगेगा एंडो यूट्रस की तरफ। So what is fertilization? Sperm का ओवम के साथ मिलना इज fertilization, सिंपल। और उसके नतीजे में क्या बनेगा? एक डिप्लॉइड सेल, जिसे मैं क्या कहूंगा, जाइगोट का नाम दूंगा। सो, अब जाइगोट बना, जाइगोट के अंदर बहुत सारे चेंजेस आएंगे, आपको पता है जाइगोट के अंदर जब डिवीजन स्टार्ट होगी उसे आप क्या कहोगे, एम्ब्रियो का नाम दोगे। सो एम्ब्रियो अब जो है वो मुसलसल ग्रो कर रहा है, और ये एम्ब्रियो सिर्फ एम्पुला के अंदर नहीं रहता बल्कि फेलोपियन ट्यूब से टहलता टहलता कहाँ आने लगता है, ओविडक्ट से यूट्रस की तरफ आने लगता है। सो अब ये एम्ब्रियो चाहता है कि खुद को चिपका ले किसके साथ, इस एंडोमीट्रियम के साथ, ताकि क्या हो, ये नाइन मंथ तक वहीं रहे। अब क्या होता है, ये खुद को इम्प्लांट कर लेता है यूट्राइन लाइनिंग के अंदर, एंडोमेट्रियल लाइनिंग के अंदर, और वहां पे इसकी नाइन मंथ तक ग्रोथ चल रही होती है। सो, अब क्या होता है, the placenta which is formed by both maternal and embryonic tissue. अब होगा क्या, जाहिर सी बात है एक कुछ स्ट्रक्चर ये एम्ब्रियो बनाएगा और कुछ स्ट्रक्चर ये एंडोमेट्रियल लाइनिंग के अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट होंगे। अब होगा क्या, फॉर एग्जाम्पल ये एंडोमेट्रियल लाइनिंग है, ये बेबी है, फॉर एग्जाम्पल यहां पे इसने कुछ स्ट्रक्चर बनाया और इसने कुछ और स्ट्रक्चर बनाया। इन दोनों के स्ट्रक्चर के मिलने की वजह से एक नया स्ट्रक्चर बना जिसने इस एम्ब्रियो को कनेक्ट किया किसके साथ? मदर की बॉडी के साथ। इस इस ऑर्गन को आपने नाम दिया प्लासेंटा। इसको आपने क्या कहा? प्लासेंटा। अब प्लासेंटा से जाहिर सी बात है एक ट्यूब निकलेगी, एक वायर निकलेगा जो इस एम्ब्रियो को कनेक्ट करेगा। अब मेरी बात जरा यहां पे देखना। फॉर एग्जाम्पल ये बेबी है, अजीब सा, लेकिन चलो मान लो ये एंडोमेट्रियल लाइनिंग है। इसने क्या किया, कुछ स्ट्रक्चर डेवलप करने की कोशिश की और बेबी की तरफ से भी कुछ स्ट्रक्चर डेवलप होने की कोशिश की। तो यहां पे एक स्ट्रक्चर बना जिसे आपने कहा प्लासेंटा। अब ये प्लासेंटा इस बेबी के साथ जुड़ा हुआ है। इस रॉड को, इस ट्यूब को आप कहते हो umbilical cord. So what is the difference between umbilical cord, ये आपको पता होना चाहिए। इस प्लासेंटा का काम क्या है? देखो, मदर अपने न्यूट्रिएंट इस प्लासेंटा में डालेगी और ये प्लासेंटा से अम्बिलिकल कॉर्ड के जरिए फीटस के अंदर चला जाएगा। So it actually facilitate the exchange of gases, nutrients between the fetal and the maternal circulation. वही बात जो मैंने आपको बताई। अब आपको याद होगा कि फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी एट डे तक कॉर्पस लूटियम बना हुआ है। सवाल ये होता है अगर fertilization नहीं होगी तो तो सिंपल है, लेकिन अगर fertilization हो गई तो कॉर्पस लूटियम क्या करेगा? होता क्या है बेसिकली, हमारे पास ये जो आपका कॉर्पस लूटियम है, इनिशियली कॉर्पस लूटियम बना, a temporary structure formed in the ovary after ovulation is sustained by HCG, human, human chorionic gonadotropin. होता क्या है, जब ये फीटस आके इम्प्लांट होता है और प्लासेंटा बनना शुरू होता है तो प्लासेंटा एक केमिकल रिलीज करता है जिसका नाम है एचसीजी, एक हार्मोन रिलीज करता है जिसका नाम है एचसीजी, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन। ये आता है और कॉर्पस लूटियम को कहता है भाई तुम रुक जाओ, मुझे तुम्हारी जरूरत है, प्रेगनेंसी हो गई है, मुबारक हो। अब ये कॉर्पस लूटियम तीन महीने तक रुकता है और प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करता रहता है, फिर ये प्लासेंटा खुद रिलीज करना शुरू कर देता है। अब बेसिकली सवाल ये होता है कि सर एक फीमेल को कैसे पता लगेगा कि वो आया प्रेग्नेंट है या नहीं है? आप एक टेस्ट करते हो जिसके अंदर एक स्ट्रिप होती है और उसके अंदर आप यूरिन के ड्रॉप्स डालते हो और आपको पता लगता है कि आया pregnancy डेवलप हो गई है या नहीं। सो बेसिकली वो स्ट्रिप क्या क्या डिटेक्ट कर रही होती है इसी एचसीजी को, तो एचसीजी से पता लगता है। यही सारी बातें यहाँ पे लिख रहा है। अब सवाल ये होता है कि प्रोजेस्ट्रॉन और ईस्ट्रोजन का फंक्शन क्या है। देखो पहली चीज, प्रोजेस्ट्रॉन और ईस्ट्रोजन जाके एंटीरियर पिट्यूटरी का हार्मोन को इनहिबिट करेंगे, इनका नेगेटिव फीडबैक है। अब आगे क्या कहा जा रहा है, बेसिकली ये एफएसएच आके नए फॉलिकल की मैच्योरेशन करवाएगा और, और ना सिर्फ मैच्योरेशन करवाएगा बल्कि एंडोमेट्रियल लाइनिंग को सस्टेन करेगा। तो यहां पे जो आपका प्रोजेस्ट्रॉन और ईस्ट्रोजन जो रिलीज हो रहा है कहां से, प्लासेंटा से। अब जब वो खुद प्लासेंटा से रिलीज होना शुरू हो जाएगा तो कॉर्पस ल्यूटियम की कोई जरूरत नहीं बनेगी और कॉर्पस ल्यूटियम खत्म हो जाएगा। अब आमतौर पे जाहिर सी बात है जब एक दफा प्रेगनेंसी हो गई है, बेबी को इम्प्लांट करके रखना है, तो क्या आप एंडोमेट्रियल लाइनिंग को शेड ऑफ करोगे? किसी किस्म की कोई जरूरत नहीं है। So there will be no menstruation occur. अब देखना जरा यहाँ पे ये पूरी कहानी को समराइज कर रहा है। देखो फोर्टीन डे पे ओव्यूलेशन हुई, ये आया, fertilization हुई, fertilization के नतीजे में देखो अब जाइगोट बना, जाइगोट में डिवीजन स्टार्ट हो गई और करते करते ये तकरीबन डे सिक्स और डे सेवन पे ये आके अटैच हो जाता है इस ओवरी की, सॉरी इस यूट्रस की लाइनिंग के साथ, and it forms a communication between the mother and the and the newly formed zygote. ठीक है, सिंपली इतना याद रखो। तो तकरीबन छठे या सातवें दिन ये काम होता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो सारी चीजें हो रही होती है। सवाल ये होता है कि what is the function of estrogen and progesterone. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है देखो, क्योंकि ईस्ट्रोजन और progesterone are the primary sex hormones. Females के अंदर इनका बहुत मेजर रोल है, बहुत ज्यादा, क्योंकि अगर ये फंक्शन ना करें तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगी। अब इनका फंक्शन क्या है ये जरा समझने वाली बात है। देखो सबसे पहली चीज, ये दोनों हार्मोन कहां से रिलीज होते हैं? ओवरी से। ओवरी में भी कहां से रिलीज होते हैं वो मैंने आपको सारी कहानी बताई हुई है। अब यहां पे समझने वाली बात क्या है, कह रहे हैं the hormone estrogen and progesterone play a crucial role in the development and the functioning of the female reproductive system as well in the as well as, as in the manifestation of the secondary sexual characteristic. ना सिर्फ ये ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन प्रेगनेंसी को मेंटेन करेंगे, female reproductive cycle को चलाएंगे, उसको रेगुलेट करेंगे, बल्कि ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को भी रेगुलेट करते हैं। अभी सवाल ये होता है what are secondary sexual characters. For example एक बेबी बॉर्न हुआ, उसके जेनाइटल्स को देख के आप ये बता सकते हो कि आया ये मेल है या फीमेल है। So that's the primary sex sexual character. जबकि एक कैरेक्टर आपको after puberty, at the time of puberty देखने को मिलता है। फॉर एग्जांपल अगर मेल है तो बियर्ड आना शुरू होगी, सारी चीजें। So that's the secondary sexual character. सबसे पहले मैं बात करता हूँ ईस्ट्रोजन की। ईस्ट्रोजन की अगर मैं बात करूँ ना, तो estrogen is responsible for the development of female reproductive organs. Female reproductive organs की डेवलपमेंट कौन करवाएगा? यही ईस्ट्रोजन। भाई वजाइना की ग्रोथ करवाएगा, यूट्रस की ग्रोथ करवाएगा, इसी तरह आपकी ओवरीज की ग्रोथ करवाएगा, बहुत सारी चीजों की ग्रोथ करवाएगा। So it is responsible for the manifestation of the female body characteristic. ये वो तमाम चीजें करवाएगा जो एक फीमेल को फीमेल कैरेक्टरिस्टिक देती है। फॉर एग्जाम्पल बॉडी हेयर की डिस्ट्रीब्यूशन, इसी तरह फैट, आमतौर पे फीमेल्स में, फीमेल्स की आपको स्किन के नीचे ज्यादा फैट देखने को मिलता है, क्यों? ये ईस्ट्रोजन की वजह से। अब ये ईस्ट्रोजन ब्रेस्ट के पास भी जाएगा और ब्रेस्ट की डेवलपमेंट करवाएगा, मैमरी ग्लैंड की डेवलपमेंट करवाएगा। उसके अलावा ये एक ऐसी फिजिक देगा as compare to male female को, जिससे ये पता लगेगा कि भाई ये क्या है हमारे पास, ये हमारी फीमेल ही मौजूद है। अब जरा आगे देखना, अब यहां पे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। It primarily, it is primarily due to the increased deposition of the subcutaneous adipose tissue. वही बात जो मैंने आपको बताई, ये ईस्ट्रोजन क्या करेगा, आपके, अ, जो सबकुटेनियस सेल टिश्यू है, जो सबकुटेनियस, अ, लेयर है, उसके नीचे एडिपोज टिश्यू की डेवलप, अ, एडिपोज टिश्यू को डालना शुरू करेगा। सही है। अब आगे आपसे कह रहा है the hormone, the hormone progesterone is a requisite factor in the process of breast development. तो प्रोजेस्ट्रॉन का काम है प्रेगनेंसी को मेंटेन करना, प्रोजेस्ट्रॉन का काम है ब्रेस्ट डेवलपमेंट करवाना, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे जो डायग्राम शो की जा रही है वो वही सारी चीजें जो मैंने आपको ऑलरेडी बताई हुई है कि भाई, आ, आके ये G N R H stimulate करेगा किसको, एंटीरियर पिट्यूटरी को, एंटीरियर पिट्यूटरी से एफ एस एच रिलीज होगा, ये जाएगा फॉलिकल की ग्रोथ करवाएगा। दूसरा ये एल एच जो है वो, आ, ओव्यूलेशन करवाएगा। फिर ये, अ, यहाँ से रिलीज होगा ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन। ये ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन ना सिर्फ, अ, एंटीरियर पिट्यूटरी को इनहिबिट करेंगे बल्कि हाइपोथैलेमस को भी इनहिबिट करेंगे। तो अल्टीमेटली ये पूरी एक साइकिल मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पे आके, यहाँ पे आके हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और female reproductive cycle का टॉपिक हो गया एंड। इसके अंदर अगर कोई प्रॉब्लम हो, कोई मसला हो, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बता सकते हैं। विड-, अ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा, अ, बुक को जल्द से जल्द जो है वो कवर कर लें लाइन बाय लाइन, ठीक है। तो चलो आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।